हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सब? एक बार पुनः Shiv Coaching Classes पर स्वागत है और आज के महत्वपूर्ण क्वेश्चन लेकर आ चुका हूं आप लोगों से। प्लीज एक विनती है कि आप लोग जब लाइक नहीं करते हैं तो थोड़ा सा डीमोटिवेशन होता है। तो आज का टारगेट है 50 लाइक। आप लोगों को यदि नोटिफिकेशन आ रहा है तो प्लीज आप लोग जरूर लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। CUET, NEET और आप NDA का तैयारी कर रहे हैं, JEE की तैयारी कर रहे हैं या अभी फिलहाल में जो भी एंट्रेंस एग्जाम आने वाले हैं कॉलेज लेवल के उनकी तैयारी कर रहे हैं, तो प्लीज आप लोग इन सभी क्वेश्चनों को तैयार करें। इलेवेंथ क्लास के फिजिक्स में यदि आप कितना पढ़े हैं वो आप टारगेट रखें कि वास्तव में हम कितना कर पा रहे हैं, कितना दिखा पा रहे हैं। तो चलिए क्वेश्चन का आंसर यहां से शुरू करिएगा आप लोग। पहला क्वेश्चन है, अंतरिक्ष यानों में पृथ्वी की परिक्रमा करते समय भारहीनता अनुभव होने का कारण क्या है? भार की कमी किस कारण से अनुभव होती है पृथ्वी के चारों ओर जब अंतरिक्ष में? इसका कारण क्या है? जड़त्व, त्वरण, गुरुत्व, शून्य गुरुत्व या पृथ्वी की ओर मुक्त रूप से गिरना। तो अंतरिक्ष यानों में पृथ्वी की परिक्रमा जब करते हैं तो भारहीनता, भार में कमी कब होती है प्यारे बच्चों? जैसे आप एक एग्जांपल ले लो, झूला। झूला झूलते समय जब आप झूला में ऊपर की ओर जाते हैं तो अपना वजन थोड़ा सा आभास होता है कि हम ज्यादा वजन के हैं, लेकिन जैसे पृथ्वी की ओर नीचे की ओर आते हैं, झूला से नीचे आते हैं, तो थोड़ा सा आपको ऐसा लगता है कि हम बहुत हल्के हो चुके हैं। तो जब नीचे की ओर आते हैं, मुक्त रूप से गिर रहे होते हैं, हमारा वहां पे कोई बल नहीं लग रहा होता, तो वो आपका क्या हो जाता है, भारहीनता का कारण बनता है। तो पृथ्वी की ओर मुक्त रूप से गिरने का कारण है भारहीनता का अनुभव होना। आगे देखो दूसरा क्वेश्चन है, चार ऑप्शन में आप देखो कितना कर पाते हो। एक तारे के चारों ओर एक ग्रह का समानता कक्षी पथ होता है, वृत्तनुमा होता है, एक दीर्घ वृत्तनुमा होता है, एक परवलय या एक सरल रेखा की तरह होती है। बताना है एक तारे के चारों ओर एक ग्रह का समानता कक्षी पथ, समानता किस प्रकार से होता है? तो जो आपका तारा है और उसके चारों ओर ग्रह जो करेगा तो वो होगा ऑप्शन नंबर सी, परवलय के आकार, एक परवलय के आकार का होगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, जेट इंजन किस सिद्धांत पर कार्य करता है? बताना है। द्रव्यमान के संरक्षण के सिद्धांत पर, ऊर्जा के संरक्षण के सिद्धांत पर, रेखीय संवेग संरक्षण के सिद्धांत पर, कोणीय संवेग संरक्षण के सिद्धांत पर। चार ऑप्शन है। जेट इंजन किस सिद्धांत पर कार्य करता है आपको बताना है। द्रव्यमान संरक्षण, ऊर्जा संरक्षण, रेखीय संवेग संरक्षण, कोणीय संवेग संरक्षण। तो तीसरे का राइट आंसर है रेखीय संवेग संरक्षण पर कार्य करता है। किस पर? रेखीय संवेग संरक्षण। जेट इंजन रेखीय संवेग संरक्षण पर कार्य करता है। कृत्रिम उपग्रह में एक सरल लोलक का आवर्तकाल कितना होता है? शून्य होता है, दो सेकंड, तीन सेकंड, अनंत। चार ऑप्शन में राइट आंसर आप लोग बताओगे। चलो कमेंट सेक्शन में आप लोग बताना कि कौन से नंबर का कौन सा आंसर आप बता रहे हो, कौन कितना अंक पा रहा है। तो प्लीज आप ये बताना कितने अंक सही कर पा रहे हो। जो बच्चा अपने आप को दमदार समझता है कि हाँ हम अच्छे तरीके से पढ़ रहे हैं, उनके लिए चैलेंज होता है। चैलेंज है उन बच्चों को जो अच्छे तरीके से पढ़ रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं। क्या आप इन प्रश्नों का उत्तर दे पा रहे हैं? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा अनंत।
अगला क्वेश्चन देखो, जो बाल पेन होता है वो किस सिद्धांत पर कार्य करता है? जैसे हम लिख रहे होते हैं तो किस सिद्धांत पर नीचे की ओर गिर रहा होता है? श्यानता पर, पृष्ठ तनाव पर, केशिकत्व पर या गुरुत्वीय बल पर? बताना है आपको। बाल पेन है, यानी ये पेन जैसे हमारा स्केच है, नीचे की ओर जब ऐसे यहाँ पर मान लीजिए रख दिए तो इंक लग गया, इसका कारण क्या है? तो नीचे क्या है? पृथ्वी है, सबको पता है, तो क्या करेगा? गुरुत्वीय बल लगाएगा, तो ऑप्शन नंबर डी सही आंसर हो जाएगा, पांचवें का ऑप्शन नंबर डी। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। जब एक पिंड को भूमध्य रेखा से ध्रुवों की ओर ले जाया जाता है तो उसके भार में क्या परिवर्तन होगा? अच्छा, भूमध्य रेखा से ध्रुव, जैसे हमारा एक ये पृथ्वी है प्यारे बच्चों, तो भूमध्य रेखा कहां पे होती है? ये मध्य में होती है, ठीक है, जीरो डिग्री पर, और यहां पर आपका ध्रुव होता है, क्या? ध्रुव। तो जब हम भूमध्य रेखा से ध्रुव की ओर ले जाएंगे पिंड को, तो भार में क्या होगी? स्थिर रहेगा, बढ़ेगा, घटेगा, या उत्तरी ध्रुव पर बढ़ता है एवं दक्षिणी ध्रुव पर घटता है। चार है, चार में से सही आंसर आपको बताना है, कौन सा सही होगा। तो जब एक पिंड को भूमध्य रेखा से ध्रुवों की ओर ले जाएंगे तो ये जो आपका भार है ये भार बढ़ेगा, ध्रुवों पर क्या होगा? बढ़ेगा। तो option number B is the correct answer. Okay, चलिए आगे देखो, क्वेश्चन नंबर सेवन है, एक यम द्रव्यमान के पिंड को एक गहरी खदान में ले जाएं, तल तक ले जाएं, अंदर की ओर, पृथ्वी के अंदर की ओर ले जाएं, तो द्रव्यमान बढ़ेगा, द्रव्यमान घटेगा, इसका भार बढ़ेगा, इसका भार घटेगा। बताओ जरा, सातवें नंबर का सही आंसर बताओ, कौन सा सही होगा? राइट आंसर आपको बताना है कि जब एम द्रव्यमान का पिंड है एक गहरी खदान पर अंदर क्यों ले जाएंगे, सतह पर सबसे ज्यादा होता है, अंदर क्यों ले जाएंगे? जब नीचे की ओर जाता है तो भार घटता है, ऊपर की ओर ले जाएंगे तो भार बढ़ेगा। हमने कहा ना, जब नीचे की ओर जाता है तो भार में कमी आभास होता है। जब कभी आप देख लेना झूले में आप झूलना तो बताना, जब नीचे की ओर आओगे तो भार में कमी, भारहीनता, इसका भार घटेगा। ओके, चलिए, एक लड़की झूले पर बैठी हुई झूला झूल रही है, यदि वह खड़ी हो जाती है तो झूले के आवर्तकाल पर क्या प्रभाव पड़ेगा? झूले के आवर्तकाल, आवर्तकाल बढ़ जाएगा, आवर्तकाल घट जाएगा, आवर्तकाल अपरिवर्तित रहेगा, आवर्तकाल का कम या ज्यादा होना लड़की के भार पर निर्भर करेगा। तो जैसे खड़ी होती है तो उसकी लंबाई के वर्ग के वर्गमूल के अनुक्रमानुपाती होता है। तो बताओ भाई साहब कौन सा सही हो जाएगा? तो यदि लड़की खड़ी हो जाएगी तो सिंपल है, लंबाई कम हो जाएगा और कम हो जाने से आवर्तकाल घट जाएगा, क्योंकि जब बैठी रहती है तो पैर नीचे रहता है तो थोड़ा आवर्तकाल बढ़ा रहता है, लेकिन जैसे खड़ी होती है झूले पर तो आवर्तकाल कम हो जाता है। क्वेश्चन नंबर नाइन, पृथ्वी के केंद्र पर वस्तु का भार कितना होगा? केंद्र पर शून्य होगा, अनंत होगा, पृथ्वी की सतह पर भार के तुल्य होगा, उपरोक्त में से कोई नहीं। ठीक है, कितना होगा पृथ्वी के केंद्र पर? नीचे की ओर जाएंगे, जाते जाएंगे तो कम होता जाता है, सबको पता है। ऊपर जाएंगे तो भार में वृद्धि होगी, भार ज्यादा अनुभव होगा, लेकिन जैसे जैसे नीचे जाएंगे तो कम होगा और अंत में जब केंद्र में पहुंच जाएंगे तो कितना हो जाएगा? शून्य हो जाएगा।
पृथ्वी से वायुमंडल संबद्ध है, बताओ, वायु द्वारा, बादल द्वारा, गुरुत्व द्वारा, उपरोक्त में से कोई नहीं। क्वेश्चन नंबर टेन, बताओ, बहुत सिंपल क्वेश्चन है। पृथ्वी से वायुमंडल किस किस कारण से संबद्ध है, नहीं जुड़ा रहता है, नहीं तो भाग जाए, तो इसका कारण क्या है? पृथ्वी उसको खींच कर रखा होगा, तो पृथ्वी उसको खींच कर रखा है, इसका कारण क्या है? गुरुत्व द्वारा, गुरुत्वाकर्षण से उसको खींच कर रखा है, नहीं तो भाग जाएगा। चंद्रमा में वायुमंडल नहीं है, क्यों बताओ? यह पृथ्वी के निकट है, यह पृथ्वी की परिक्रमा करता है, ठीक है, यह सूर्य से प्रकाश प्राप्त करता है, यहाँ गैस अणुओं का पलायन वेग उसके वर्गमाध्य मूल वेग के से कम होता है। बताओ, सही बताओ, यह पृथ्वी के निकट है, यह पृथ्वी की परिक्रमा करता है, यह सूर्य से प्रकाश प्राप्त करता है, यहाँ गैस अणुओं का पलायन वेग उसके वर्ग माध्य मूल मान से कम होता है। तो देखो, वायुमंडल का ना होने का कारण है गैसों का पलायन कर जाना, गैसों का क्या कर जाना, पलायन कर जाना सबसे बड़ा कारण है। तो ये आपका पलायन वेग के कारण होता है गैस, है ना। जैसे पृथ्वी का पलायन वेग कितना है, ग्यारह दशमलव ग्यारह दशमलव दो किलोमीटर पर सेकेंड, और चंद्रमा का दो दशमलव चार किलोमीटर पर सेकेंड, तो चंद्रमा का पलायन वेग कम है, ठीक है, ये कम होने का कारण है। पृथ्वी का कक्षीय चाल कितना होता है, सॉरी बृहस्पति का कक्षीय चाल कितना होता है? पृथ्वी की कक्षा के से अधिक, पृथ्वी की कक्षा से कम, पृथ्वी की कक्षा के बराबर या शून्य होता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, इसका राइट आंसर बताना है कि बृहस्पति की कक्षीय चाल कितनी है, पृथ्वी, पृथ्वी की कक्षा से अधिक, पृथ्वी की कक्षा से कम, पृथ्वी की कक्षा के बराबर या शून्य। ठीक है, कौन सा राइट आंसर हो जाएगा? जो बृहस्पति है भैया, तो इसका कक्षीय चाल पृथ्वी की कक्षा से कम होता है, याद कर लो आप लोग, कितना होता है, कम होता है। देखो, हो सकता है आप लोगों से बन रहा हो, हो सकता है आप लोग पहली बार देख रहे हो, तो प्लीज यार अच्छे तरीके से तैयार करो। यदि पृथ्वी घूर्णन बंद कर दी तो जी का मान भूमध्य रेखा पर क्या होगा? भूमध्य रेखा यानी सेंटर पर बढ़ जाएगा, स्थिर रहेगा, घट जाएगा, इनमें से कोई नहीं। बताओ क्वेश्चन नंबर थर्टीन, राइट आंसर क्या हो जाएगा? यदि घूर्णन बंद कर दे तो जी का मान क्या होगा? बढ़ेगा, स्थिर होगा, ज्यादा मात्रा में आकर्षण करेगा, तो ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा? ए, बढ़ जाएगा। भूमध्य रेखा से ध्रुवों की ओर जाने पर जी का मान क्या होगा? जी का मान क्या होगा? भूमध्य रेखा से ध्रुवों की ओर जाएंगे तो जी के मान में क्या होगी? गुरुत्वाकर्षण बढ़ेगा, जी का मान क्या हो जाएगा? बढ़ेगा, तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? सी, करेक्ट आंसर। यदि हम भूमध्य रेखा ध्रुव की ओर, उत्तरी ध्रुव या दक्षिणी ध्रुव की ओर जाते हैं तो स्मॉल जी यानी गुरुत्वाकर्षण बल, यहाँ पे गुरुत्वीय त्वरण जी का मान क्या हो जाएगा? बढ़ जाता है। अगला क्वेश्चन तो बहुत ही सिंपल है बच्चा लोग, अंतरिक्ष यान में बैठे यात्री को आकाश कैसा दिखाई देता है? अंतरिक्ष यान में बैठे व्यक्ति को या बैठे यात्री को आकाश कैसा दिखाई देता है? सबको पता है, काला, हरा, सफेद, नीला। बताओ, सोच लिए होगे कैसा दिखाई देता है? काला दिखाई देता है। तुल्यकारी उपग्रह का आवर्तकाल है, तुल्यकारी उपग्रह का आवर्तकाल कितना होता है? चौबीस घंटे, बारह घंटे, तीन सौ पैंसठ, एक माह। तो तुल्यकारी उपग्रह का आवर्तकाल होता है चौबीस घंटे। कितना? चौबीस घंटे।
उपग्रह में भारहीनता का क्या कारण है? शून्य गुरुत्व, द्रव्यमान केंद्र, उपग्रह की सतह द्वारा शून्य प्रतिक्रिया बल, उपरोक्त में से कोई नहीं। बताओ क्या होगा? भारहीनता का कारण क्या है? उपग्रह की सतह द्वारा शून्य प्रतिक्रिया बल, है ना। चलिए, यदि उपग्रह पृथ्वी की ओर खिसक आता है तो उपग्रह का आवर्तकाल क्या होगा? आवर्तकाल किसे कहते हैं? एक चक्कर लगाने में जितना समय लगता है। तो यदि पृथ्वी की ओर खिसक जाएगा, जैसे समझो यहां पर थोड़ा सा मैं एक डायग्राम बनाता हूं, जैसे पृथ्वी है, उपग्रह पहले यहां पर चल रहा था, अब थोड़ा अंदर आ गया, तो कम समय में तय कर लेगा, सही बात है कि नहीं? तो भाई ये पहले ज्यादा समय लगता था, मान लीजिए चौबीस घंटे, तो ये बारह ही घंटे में लग रहा, तो घटेगा, तो ऑप्शन नंबर इसका बी हो जाएगा करेक्ट। इस प्रकार के आज के अठारह ही क्वेश्चन है और एक क्वेश्चन आप याद कर लो, पृथ्वी का पलायन वेग ग्यारह दशमलव दो किलोमीटर पर सेकेंड, चंद्रमा का पलायन वेग दो दशमलव चार किलोमीटर पर सेकेंड। ओके, ये दो क्वेश्चन और कर लो तो आपके ट्वेंटी क्वेश्चन हो जाते हैं कंप्लीट। वीडियो पसंद आए तो शेयर करना ना भूलें और लाइक भी कर दें। मिलते हैं अगली वीडियो के साथ। जय हिंद, वंदे मातरम।